बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के लेकर आई हूँ ऐसे Useful tips जिससे आप लोगों के खर्चों पे लगेगा ब्रेक और आप लोगों के बहुत से टाइम की होगी बचत। तो आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाली, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए। और अगर आप लोगों को आज की मेरी छोटी सी कोशिश पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो यहाँ पे हमारी पहली टिप है इस तरीके से लहसुन को लेकर। तो अक्सर औक़ात हम अपने घर में बहुत ज़्यादा लहसुन ले आते हैं, लेकिन वह लहसुन जो है वो ख़राब हो जाता है। आप लोगों ने वीडियो में देखा है कि किस तरीके से लहसुन जो है वो ख़राब हो जाता है। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है अदरक और यहाँ पे मैं अदरक का एक छोटा सा टुकड़ा काट लूँगी और इसे हम छोटे छोटे पीसेस में काट देंगे। और यहाँ पर आप लोगों ने एक बात का ख्याल रखना है कि आप लोगों ने अदरक का छिलका बिल्कुल भी नहीं उतारना है। उसके बाद आप लोगों ने क्या करना है, इस तरीके से जो शॉपर होते हैं हमारे घर में पड़े हुए होते हैं पॉलीथीन के, आप लोगों ने वो ले लेना है। उसके अंदर जितना भी आप लोगों का लहसुन है वो सारा उसके अंदर डाल देना है। और उसके बाद आप लोगों ने इसके अंदर अदरक के पीसेस को डाल देना है जो हम लोगों ने काट के रखे। इससे क्या होगा कि काफ़ी लंबे अरसे तक आप लोगों का लहसुन बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और आप लोगों को ये प्रॉब्लम बिल्कुल भी फेस नहीं करना पड़ेगी। तो इस तरीके से आप लोग लंबे अरसे तक अपने लहसुन को सेव करके रख सकते हैं। अगर आप लोगों को टिप अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करना तो बनता है। अब हम चलते हैं अपनी नेक्स्ट टिप की तरफ, यानी कि टिप नंबर टू की तरफ। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक आलू और अक्सर जब हम लोग सब्ज़ी वगैरह काट रहे होते हैं तो इस तरीके से आलू हम लोग यूज़ करते हैं। तो आप लोगों ने क्या करना है, इस तरीके से आलू का एक छोटा सा टुकड़ा काट लेना है। तो अक्सर जब हम अपने घर में या Kitchen में खाना बना रहे होते हैं तो हमारा हाथ या बाजू जो होते हैं वो जल जाते हैं। कभी हमारा हाथ या बाजू गर्म तवे पे लग जाते हैं या कभी हंडिया बनाते वक्त जल जाते हैं। तो उसकी वजह से क्या होता है कि हमारे हाथ और बाजू के ऊपर जो है वो निशान पड़ जाते हैं जलने के, जो कि बिल्कुल भी जल्दी नहीं जाते हैं और जो बहुत बुरे लगते हैं। तो आप लोगों ने क्या करना है, इस तरीके से जब भी आप लोग सब्ज़ी काटें इस तरीके से आप लोगों ने आलू जो है उसको जहाँ पे भी निशान है जलने के उसके ऊपर इस तरीके से रब करना है। उससे क्या होगा कि ये सारे के सारे निशान रिमूव हो जाएंगे, क्योंकि जो आलू होते हैं इसके अंदर ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं। अब हम चलते हैं अपनी नेक्स्ट टिप की तरफ। तो अक्सर औक़ात हम लोग क्या करते हैं, मोमबत्ती के नीचे कुछ भी नहीं रखते, इसी तरीके से मोमबत्ती को रख देते हैं, जिसकी वजह से ये मोमबत्ती के जो ड्रॉप्स होते हैं वो इस तरीके से सरफेस के ऊपर जम जाते हैं और जिसकी वजह से हम हाथ से रगड़ने की भी कोशिश करते हैं और लेकिन वो चिकनाहट और वो बिल्कुल भी नहीं जाते हैं। तो आप लोगों ने बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। इस तरीके से आप लोगों ने एक कागज़ ले लेना है और यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैंने एक कॉपी से जो कागज़ है उसको फाड़ लिया था और उसके बाद आप लोग यहाँ पे अखबार का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे हम लोग क्या करेंगे, इस तरीके से जहाँ पे भी सरफेस के ऊपर इस तरीके से ड्रॉप्स गिरे हुए हैं मोमबत्ती के, तो आप लोगों ने उसके ऊपर रख देना। उसके बाद आप लोगों ने थोड़ी सी इस्त्री को गर्म कर लेना और उसके ऊपर रख देना है। इससे क्या होगा कि जो मोमबत्ती के ड्रॉप्स होंगे वो पिघल जाएंगे और उसके बाद आप लोग उसे साफ़ कर लें। इससे आपकी जितनी भी सरफेस होगी वो बहुत अच्छे से क्लीन हो जाएगी और आप लोगों को रगड़ रगड़ के इसको साफ़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और आइंदा बात आप लोग इस बात का ख्याल रखें कि जब भी आप लोग मोमबत्ती को जलाएं उसके नीचे कोई ना कोई चीज़ रख लें, ताकि आप लोगों को ये प्रॉब्लम फेस करना ही ना पड़े। अगर बिलफर्ज़ आप लोगों को ये प्रॉब्लम फेस करना पड़ रही है तो आप लोग इस मेथड को यूज़ कर सकते हैं, ये बहुत ज़्यादा यूज़फुल मेथड है। और अगर आप लोगों को मेरी टिप्स एंड ट्रिक्स अच्छी लग रही हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना तो बनता है। अब हम चलते हैं अपनी नेक्स्ट टिप की तरफ, यानी कि टिप नंबर फोर, जो कि आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है।
तो अक्सर हमारे घर में इस तरीके से माश की दाल होगी, चनों की दाल होगी, इस तरह की जो दालें होती हैं वो काफ़ी ज़्यादा मिकदार में आ जाती हैं और उनका हम इस्तेमाल जो है वो काफ़ी लंबे अरसे से नहीं करते और जिसकी वजह से उसके अंदर जो है वो कीड़े लग जाते हैं या फंगस लग जाती है, बिल्कुल ख़राब हो जाती हैं। तो आप लोगों ने बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। तो यहाँ पे आप लोगों ने क्या करना है, इस तरीके से मैंने लिया है ऑयल। कोई भी आप लोग वेजिटेबल ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने वेजिटेबल ऑयल लिया है जो कि हम आम कुकिंग के अंदर यूज़ करते हैं। यहाँ पे मैंने उसका हाफ़ चम्मच ऑयल का लिया है और इस ऑयल को हम लोग क्या करेंगे कि दाल के अंदर डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। और आप लोगों को पता है कि जो ऑयल होता है एज अ प्रिजर्वेटिव काम करता है, जिससे आप लोगों की दालें काफ़ी लंबे अरसे तक ख़राब नहीं होंगी। इसके अलावा एक और टिप भी है कि जो हमारे पास घी के पैकेट होते हैं, जब वो खाली हो जाए तो आप उसके अंदर दालों को सेव करके रख दें, उससे भी बिल्कुल ख़राब नहीं होंगी क्योंकि उसकी जो सरफेस पे हल्का हल्का ऑयल लगा रहता है, जिसकी वजह से आप लोगों की दालें जो है वो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगी। I hope ये दोनों टिप्स आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल रही होंगी। और अगर आप लोगों को वाकई ही मेरी टिप्स अच्छी लग रही हैं तो चैनल को लाइक करना मत भूलिएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि इस तरीके से मैंने दाल के अंदर ऑयल को अच्छे से मिक्स कर लिया और अब आप लोगों ने इसे जो है वो स्टोर करके रख लेना है किसी भी डिब्बे के अंदर या फिर किसी पॉलीथीन के बैग के अंदर। तो इससे आप लोगों को क्या फ़ायदा होगा, काफ़ी लंबे अरसे तक जो है इनको कीड़ा नहीं लगेगा। अब हम चलते हैं अपनी नेक्स्ट टिप की तरफ, टिप नंबर सिक्स की तरफ। तो अक्सर हमारे पास इस तरीके से छोटे छोटे बटन होते हैं जो अक्सर इस तरीके से गिर जाते हैं हमारे शर्ट से और हम लोग क्या करते हैं उन्हें इसी तरीके से रख देते हैं और बाद में हमें भूल भी जाता है कि हम लोगों ने उन्हें कहाँ पे रखा था। तो बाज़ औक़ात हमारे पास कोई ऐसी डिब्बी भी नहीं होती जिसके अंदर हम उनको स्टोर करके सेव करके रख सकें, तो आप लोगों ने बिल्कुल परेशान नहीं होता। इस तरीके से जो हमारे पास टूथपिक की डिब्बी होती है, आप लोगों ने इसको नहीं फेंकना है, इसके अंदर आप लोगों ने सारे बटन डाल के रख देने हैं और जिससे क्या होगा कि आप लोगों की ये प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। अगर आप लोगों को आज की वीडियो अच्छी लगी और मेरी छोटी कोशिश आप लोगों को पसंद आई तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।